उज्जेन में 12 करोड की लागत से हवाई एड़ा इस्तरिय सुविदा की तरह नवीन एरपोर्ट की तर्ज में हमको नवीन भवन की सोगात माननिय प्रधान मंत्री जी और रेल मंत्री जी ने दी है उद्गे लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद आपको देना चाहूंगा और उज्जेन इंदोर रेल पत्र के धोरी करण के लिए भी आपने बजट में 100 करोड का प्राहुधान रखा है उसके लिए भी मैं मानिय मंत्री जी का धन्यवाद कहना चाहूंगा आपके माध्यम से मानिय रेल मंत्री जी को अउगत कराना चाहता हूं कि मेरे संसदिये छेत्र में महितपूर रोड विक्रम नगर आलोट तराना रेलवे स्टेशन पर कोवीड 90 के पूरों जो ट्रेने रुखती थी उनके स्टापेज कोवीड 90 के कारण समाप्त कर दिये हैं उन यात्रियों को गाड़ी को पुर्ण इन सभी स्टेशन हमर रोकने के अनुमत्ती प्रदान करेंगे तो बड़ी करपा होगी मालिये सभापती जी 16 सितंबर 2019 को रतला मंडल की बेठक में जिसकी अध्यक्षता अपतातकाली केंद्री मंतरी थावर्चंजी गेहलोग ने सारवा निरड़ा लिया था, सारवा 39 सा निरड़ा लिया था कि चित्तोड के बीच में वीर भूमी एक्सप्रेस के पुराने समय चकर पर एक नहीं मेमो ट्रेन चलाई जाएगी जो अभी तक प्रारमने नी की गई है, छेत्री की जनता को अत्यदिक असुविधा हो रही है, इस संदर में आप में आप से माद्यम से मानि मंत्री जी से आगरक करता हूं, कि वह जल्धी से जल्दी इस ट्रेन को प्रारम करन कि करपा करें मानिय सभापती जी कोविड 90 के कारण पश्यम रेलवे रतलाम डिविजन में सवारी की गाड़ी मेल एक्स्प्रेस बंद कर दी गई थी यह गाड़ी अभी तक प्रारंब नहीं की गई इन्हें तकाल प्रभाव से प्रारंब की जाना अच्छनत आवशक है मानिय सभापती जी 12415 ऑबलिक 169 दिल्ली इंदोर इंटर सिटी का प्रसिद जेन तीर्थ महावीर जी में स्टापे समाप्त कर दिया कर दिया गया है सभापती जी आपके माध्यम से मानिय मंत्री जी से अनुरोत करने करता हूं कि ये स्टापेस को दुबारा से ट्रेन के रोकने क लिए निर्देश दिये जाए ताकि लोगों को आपे तीर्थ में सुविदा हो मानिय सभापती जी इंदोर उज्जेन के बीच एक दीन के दो फेरे मेमो ट्रेन चलाई जा रही है मैं मानिय मंत्री जी को बहुत-बहुत धन्यवाद दूंगा लेकिन उन से मैं विनबर सेदन करूंगा कि इसके फेरे बढ़ा देंगे तो जनता को और सुविदा होगी सर एक में कोविड-90 की समस्या के पूल जीन यात्रियों की गाड़ी MST यात्रियों को पुना यात्रा करने की सुविदा प्रणान करने के लिए मानिय मंत्री जी से मैं आगरह करना चाहूंग कोविड-90 के कारण सीनियर सिटीजन रेल यात्रियों को किराय में जो छूड दी जारी थी वो बंद कर दी गई है मेरा मानिय मंत्री जी से आगरह है कि उसे जल्द से जलब पुना चालू किया जा ताकि वरिष्ट नागरिकों को पूर्वी की तरह यात्रा सुविदा मिल सक सामानी टिकेट दिने का अनुरूत करता हूं कि उन्हें जल्दी से जल्दी सामानी टिकेटों को प्रारम किया जाए जिससे लोगों को सुविदाए मिले मेरे लोग सवाज छेतर में उज्ञेन जालावार रेलवे की लाइन की मांग सालों पुरानी है मानिय सभापती जी इसमें पहले भी तीन बार सर्वे हो चुके हैं और मानिय मंत्री जी से भी मैंने अरूरोत करा था लेकिन मानिय मंत्री जी ने वहला इसमें खर्चा जादा आ रहा है लेकिन सर मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये 1905 में मीशा जब ल बिल्कुल कोई विकास निये कोई इंड्रेस्टी निये वहां के युवा भी वेरोजगार घूम रहा है अगर मानि प्रधान मंत्री जो आपकी करपा हो जाएगी तो यह जालावाड रेल्वेज जालो लेकर कारण हम सीधे दिल्ली से जोड़ेंगे इससे मैं आप से आगरे कर करता हूं कि इसको भी करप्या कर करने की करपा कर एक मिनिट सर बेरे लोग सवा छेतर में छोटे गाउं किसान विद्धारती के लिए इंदो नागदा पेसेंजर ट्रेन का परिचानन करना अतिया आवशक है इसको भी करपा कर आप प्रारंब करेंगे मानिया सभापती जी एक मिनट ओर लूँगा बस कि मानिया मा प्रधान मंत्री जी के नेतरत में मानिया हमारे कूल शांत दिखने वाले रेल मंत्री जी जो बहुत ही स्पीट से काम कर रहे हैं जो बुलेट की स्पीट से काम कर रहे हैं और उन्होंने हमारे को सोगाते भी बहुत दी जैसे हमारे क तो लाइन उखड गई थी, मीटर गेज, उसको आपने ब्रॉड गेज करके, हमको मेमो चलाई, उसके लिए में आपका बहुत दिल से प्रधान मंत्री जी और आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ, और मेरा तो इतना सोबा गे है, कि आप से मैंने निवेदन करा था, कि महाकाल एक्स्प्रेस का उपनिंग करने, आप आए, लेकिन आपने मुझे इतनी बड़ी सोगात दी कि मानिये प्रधान मंत्री जी से उसका लोकारपन कराया, मैं तो सोच भी नी सकता था, उसके लिए मैं आपका दिल से बहुत-बहुत प्रधान मत्री जी और आपका धन्यवाद करता हूँ, मानिये सवापती जी, आपने मुझे जो बूलने का उसर दिया, उसके लिए मैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, और मैं बजन के हिसाफ से मानिये मंत्री जी से मांग रहा हूँ, तो झाल